हेलो एवरीवन, आज मैं आपको शाही पनीर की रेसिपी बताने जा रही हूँ। मेरी रेसिपी को फॉलो कर आप भी रेस्टोरेंट जैसा शाही पनीर घर पर बना सकते हैं। तो ये मेरा वीडियो देखते रहिए। मैंने जिन चीज़ों की जितनी मात्रा बताई है, प्लीज़ आप उतना ही इस्तेमाल करें। इसके लिए हम लेंगे फ्रेश पनीर या cottage chease 250 ग्राम। यदि आपके पास फ्रेश पनीर नहीं है तो उसको हल्का सा फ्राई करके गर्म पानी में भिगो दीजिए, उसका भी स्वाद अच्छा हो जाएगा। अब हम लेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज, जो जिसको मैंने मोटा मोटा काट लिया है, लहसुन छः सात कलियाँ, अदरक का एक इंच का टुकड़ा जिसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, साबुत गरम मसाला में तीन छोटी इलायची, चार पाँच लौंग, एक इंच का टुकड़ा दालचीनी और जावित्री। चार बड़े लाल टमाटरों को काट कर मिक्सर में पीस कर उसकी प्यूरी बनाकर रख लीजिए। एक कप मैंने फ्रेश क्रीम लिया है। ये क्रीम फ्रिज में रखने से थोड़ा जम गया है। 50 ग्राम काजू को भिगो कर मैंने उसका पेस्ट बना लिया है। ताज़ी दही एक चौथाई कप, मक्खन एक बड़ा चम्मच, कसूरी मेथी एक बड़ा चम्मच, मसालों में धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच, जीरा पाउडर डेढ़ चम्मच, गरम मसाला पाउडर एक छोटा चम्मच और हल्दी पाउडर एक छोटा चम्मच और मिर्ची पाउडर डेढ़ चम्मच, नमक डेढ़ चम्मच और तेल छः बड़ा चम्मच। कटी हुई धनिया की पत्ती आधा कप, तेज़पत्ता दो तीन और दो तीन हरी मिर्चियों को बीच में से काट कर मैंने उसका बीज निकाल दिया है। अब पैन को गैस पे गरम करेंगे और दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे और उसमें जो साबुत मसाले हैं, गरम मसाले, उनको डालकर थोड़ी देर फ्राई करेंगे। फिर उसमें जो प्याज कटे हुए हैं उनको डालेंगे और फ्राई करेंगे। थोड़ा फ्राई करने के बाद उसमें जो लहसुन और अदरक हैं उनको डाल देंगे और उनको फ्राई करेंगे जब तक कि वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। प्याज देखिए पूरा ब्राउन हो गया है और ये ट्रांसपेरेंट भी हो गया है। गैस को बंद कर दीजिए और ठंडा होने के बाद इसमें एक बड़ा चम्मच पानी डालकर इसका पेस्ट बना लीजिए। अब उसी पैन को हम गैस पर गर्म करने के लिए फिर से रखेंगे और उसमें चार बड़े चम्मच तेल डालेंगे और एक चम्मच बटर डालेंगे। इसके बाद इसमें तेज़पत्ता डाल दीजिए और मिर्ची हरी जो काट के हमने रखी है उनको डालकर भुनिए। उसके बाद इसी में टोमेटो प्यूरी डाल के इसको पकाइए। 10-15 सेकंड के बाद इसमें जो भी मसाले हमारे पास हैं उन सबको डाल दीजिए।
और जो गरम मसाला है, इसको हम आधा डालेंगे और आधा रख देंगे बचाकर बाद में डालने के लिए। और इनको अच्छी तरह से मिलाएँगे। मिलाते हुए पकाएँगे करीब एक मिनट तक ताकि मसाले अच्छी तरह से इसमें पक जाएँ। अब हम इसमें जो प्याज का हमने पेस्ट तैयार किया है, इसमें मिलाएँगे। इसको बाद में हम इसलिए मिलाते हैं क्योंकि ये ऑलरेडी पहले से पक चुका है तो ज़्यादा इसको पकाने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए मसाले पकने के बाद इसको हम डालेंगे और इसको कुछ देर पकाएँगे। इसको लगातार चलाते रहिए, नहीं तो नीचे से मसाला पकड़ लेगा क्योंकि बहुत ही थिक है मसाला। फिर इसमें जो काजू का पेस्ट हमने बनाया है उसको डाल दीजिए और थोड़ा सा पानी एक बड़ा चम्मच घोल कर डाल दीजिए, जिससे मसाला थोड़ा पतला हो जाए और थोड़ा पकने में भी आसानी रहे, नहीं तो नीचे से जल जाएगा। अब इसमें जो हमारा क्रीम है उसको डाल दीजिए पूरा और इसको मिलाइए, कंटिन्यू चलाते रहिए इसको। अब इसमें दही है जो एक बड़ा चम्मच उसको डाल दीजिए और इसको चलाते रहिए लगातार। ध्यान रखिएगा गैस धीमा रहे क्योंकि दही हमने डाला है तो फटने का डर रहता है। देखिए हमारा मसाला लगभग पक चुका है, साइड साइड में तेल छोड़ दिया है। अब हम इसमें कसूरी मेथी मसल लेंगे हाथ में और इसमें डाल देंगे। इसके रेसे हैं जो हम फेंक देंगे और इसको मिला लेंगे अच्छी तरह से। इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी होती है। और इसको मीडियम आंच में एक मिनट तक पकाएंगे लगातार चलाते हुए। मसाला जलना नहीं चाहिए बिल्कुल। अब इसमें हम नमक डाल देंगे जैसा आपको पसंद है, लेकिन मैंने इसमें डेढ़ छोटा चम्मच नमक डाला है। अब इसमें जो बचे हुए गरम मसाला है उसको डाल देंगे और मिलाएंगे अच्छे से। इसकी ग्रेवी जो होती है बिल्कुल थिक होती है, इसमें पानी नहीं डालते हैं। अब जो पनीर है उसको हम डाल देंगे। ये बिल्कुल जो मसाला है पनीर में लिपटा होना चाहिए, पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे हम।
पनीर को अच्छे से मिला लीजिए। बहुत लोग इसमें शक्कर का भी प्रयोग करते हैं, लेकिन मैंने इसमें शक्कर नहीं डाला है क्योंकि प्याज में ऑलरेडी मिठास होती है, क्रीम है, काजू का पेस्ट है, ये ऑलरेडी मीठा होता है तो इसमें आवश्यकता नहीं है अलग से शक्कर डालने की। अब इसको हम ढक देंगे आधा मिनट के लिए। अब ये देखिए पक गया है बिल्कुल। अब हम इसमें जो धनिया पत्ती है काट के रखी हुई, इसको मिला देंगे। इसको अच्छे से मिला लीजिए। बहुत ही अच्छा इसका लुक आ रहा है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। और इसका टेस्ट तो आप बताइएगा अपने घर पे ये रेसिपी बनाने के बाद, मुझे कमेंट करिएगा कि कैसी बनी ये रेसिपी। अब आप इसको एक प्लेट में निकाल लीजिए और इसके ऊपर थोड़ी सी क्रीम और धनिया पत्ती डाल दीजिए। और गर्मा गर्म इसको नान या तंदूरी रोटी या जैसे भी आप चाहें खाना, आप इसको खाइए। और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए और कमेंट भी करिए और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करिए। और यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye bye, keep watching my video and enjoy it.